नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट, आप इसको जरूर पेज को फॉलो कर लीजिए। Study for civil dot services है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये। और इसमें देखिए अगर आप यहाँ देखेंगे हाईलाइट्स में हम लोग यहाँ पे, अ, पूरा के पूरे पिक्स एक साथ दे देते हैं जो आप कभी भी देख सकते हैं। बाकी हमारे स्टोरी पे कई सारे हम यहाँ पे डेली डेली डालते रहते हैं। स्टोरी के लिए इस पे क्लिक करेंगे तो डेली की डेली स्टोरी रहेगी। स्टोरी लेकिन जो होती है वो चौबीस घंटे के लिए होती है, लेकिन हम उसको इसलिए हाईलाइट में कर देते हैं ताकि आप लोग जो है इसमें अगर एक साथ सारी किसी पीडीएफ की पिक्स देखना चाहें तो आप यहाँ देख सकते हैं।
दोस्तों, समीक्षा अधिकारी के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए ये हिंदी का मॉक टेस्ट नंबर थ्री है। सामान्य हिंदी के टेस्ट को हम लोग देख रहे थे। ये फुल लेंथ है, मतलब इसमें साठ प्रश्न है टोटल। जैसे कि पीछे आपने दो टेस्ट देखे हैं बिल्कुल वैसे ही, लेकिन प्रश्न नए हैं। और शुरुआत हम लोग विलोम शब्दों से करेंगे। सेगमेंट वाइज यहाँ दस दस की संख्या में प्रश्नों का पूरा बंटवारा है। तो आइए देखते हैं। जरा पहले प्रश्न को देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है और आप चाहें तो इसे बड़ा किया जा सकता है ताकि और, और आराम से देखा जा सके। देखिए यहाँ कहा गया है कि मामकीन का जवाब माकूल ही होगा। ठीक है, थोड़ा सुनने में अटपटा लग सकता है, लेकिन इसमें कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे माकूल जवाब देना, ये बहुत बार हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो शब्द बहुत ज़्यादा अपरिचित नहीं है। ठीक है, अब ये फारसी वाक्य है, ये जो वाक्य है ये हिंदी का वाक्य नहीं है, इसमें हिंदी के शब्द थोड़े बहुत हैं, लेकिन मूल रूप से ये फारसी है। अब इसमें जो रेखांकित शब्द है उसका आपको विलोम तलाशना है। तो रेखांकित है क्या इसमें? कुछ भी रेखांकित नहीं है, ये दिखाई दे रहा है। इसमें रेखांकित यहाँ पे है मामकीन और यहाँ पे है माकूल। अब बताइए, ये दोनों रेखांकित हैं। और उसी के विकल्प के तौर पे दिया है मेरा तथा स्पष्ट, यानी मामकीन का जो विलोम होता है वो मेरा होता है और माकूल का होता है स्पष्ट। ठीक, ऐसा इसमें कहा गया है। इसके बाद मामकीन का जो विलोम है वो मुनासिब होता है और माकूल का विलोम होता है लायक। यहाँ विलोम शब्द आप देख रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। और ग वाले में कहा गया है कि बेगाना और नामकूल, इसके बाद गैर और मकूल, इस प्रकार से ये पेयर में दिया है। पहले वाले में आपको मामकीन का विलोम ढूंढना है और दूसरा वाला जो इसका हिस्सा है इधर वाले पार्ट में, यहाँ आपको माकूल का ढूंढना है। वैसे मामकीन का मतलब क्या होता है? इसका अर्थ होता है स्वयं का, खुद का या मेरा। अपनी किसी चीज को हम कहते हैं कि ये मामकीन है, अर्थात मेरी है। और माकूल का मतलब होता है उचित या ठीक, कहते हैं ना माकूल जवाब दिया, यानी ठीक, उचित जवाब दिया, इस प्रकार से। अब इसका विलोम बताइए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से देखिए ग वाला हो जाएगा, बेगाना और नामकूल। बेगाना मतलब क्या होता है? दूसरे का, बेगाना सामान, उसका मोह नहीं करना चाहिए। तो मामकीन अर्थात मेरा स्वयं का, बेगाना मतलब दूसरे का, ये विलोम हो गया। और माकूल मतलब होता है उचित, तो उसमें आप ना, ये जो उपसर्ग आप जोड़ रहे हैं ना, ये भी जैसे बे फारसी का उपसर्ग है वैसे ही ना जोड़ने पर अर्थ उलट जाता है। तो इसका अर्थ होगा कि जो उचित उत्तर ना हो या उचित ना हो उसके बारे में। तो आगे चलते हैं, बाकी जो है उसमें आप देखें कि पर्यायवाची का वो काम कर रहे हैं। मेरा समान अर्थ रखता है मामकीन से, और माकूल का अर्थ स्पष्ट भी होता है, उचित भी होता है, वही बात है, स्पष्ट जवाब दिया।
उसी प्रकार से यहाँ मुनासिब और लायक है, ये दोनों ही जो है ये माकूल के समानार्थी हो जाएंगे, मतलब पर्यायवाची हो जाएंगे। बेगाना आप देख रहे हैं, ये हमारा सही उत्तर है। और गैर और मकूल, देखिए मामकीन मतलब मेरा, गैर मतलब दूसरे का, ठीक तो है, लेकिन मकूल यहाँ पे ना, जो माकूल शब्द है उसका विलोम नहीं है, इसलिए ये जो घ वाला है उसको हमने नहीं चुना है। इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। इसके बाद दूसरे नंबर के प्रश्न को देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है लोम। विलोम आप कहते हैं ना, तो वी उसमें उपसर्ग लगता है और मूल शब्द होता है लोम, ठीक, तो वही लोम यहाँ दे दिया है। अब इसका आपको विलोम बताना है, यानी इसका उल्टा क्या होता है। तो लोम का मतलब सीधा होता है, वैसे लोम का मतलब रोआ भी होता है, जो रोम छिद्र होते हैं ना उनके अंदर से जो बाल निकलते हैं उनको लोम भी कहा जाता है। जैसे कि जो पशु हैं उनके ऊपर लोम पाए जाते हैं, मनुष्य के ऊपर भी हल्के हल्के फुल्के होते हैं, तो वो चीज़। लेकिन लोम का मतलब एक होता है सीधा। अब यहाँ पर विलोम आपको चुनना है तो इसका अपोजिट यानी लोम का जो विलोम है वो खुद विलोम होगा, निश्चित रूप से होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। आप वी उपसर्ग लगा देंगे तो ये उलट जाएगा, प्रतीप हो जाएगा और उल्टा हो जाएगा, या फिर सभी सत्य हैं, इसको भी हम चुन सकते हैं, बताइए। और इसमें सभी सत्य हैं, कोई डाउट नहीं है। प्रतीप का मतलब भी होता है उल्टा, लोम मतलब सीधा, विलोम मतलब उसका उल्टा, मतलब उसको हमने पलट दिया, उसके अर्थ को पलट पलट दिया। इसके बाद प्रतीप का मतलब भी उल्टा है और उल्टा तो खुद ही उल्टा है, तो इसलिए इसका जो घ वाला है उसको हमने चुन लिया। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या तीन को देखिए। स्वर्ग मतलब जन्नत जिसे कहा जाता है, तो इसका उचित विलोम शब्द आपको ढूंढना है। यहाँ दिया हुआ है दोजख, ठीक, औगत, दिहाड़ा और सभी। विलोम आपको तलाशना है। तो स्वर्ग का वैसे शाब्दिक विलोम क्या होता है? नर्क होता है, लेकिन नर्क के बहुतेरे नाम होते हैं, मतलब उसके उसको अलग अलग संबोधनों से पुकारा जाता है। तो यहाँ वही सारे नाम दे रखे हैं। अब इसमें से आप पहचानिए कि कौन सा होगा। और इसका जो सही उत्तर है ये तीसरा वाला प्रश्न घ वाला हो जाएगा सभी। देखिए दोजख जो है ये जैसे जन्नत में जाएगा वैसे ही दोजख में जाएगा। दोजख मतलब जो जहन्नुम होता है, नर्क होती है, उसको कहा जाता है। अवगत मतलब अवगति हो गई है। अवगति का अर्थ क्या है कि उसे नर्क में भेज दिया गया है, अपने बुरे कर्मों का वो फल भोग रहा है। दिहाड़ा का भी मतलब वही होता है। दिहाड़ा जो शब्द है ना, ये भी नर्क के लिए ही इस्तेमाल होता है। तो इसमें जितने हैं वो सभी सही। इसके बाद आगे चलते हैं तो इसमें आप न सिर्फ विलोम सीख रहे हैं बल्कि उसके साथ साथ पर्यायवाची भी सीख रहे हैं। इतने सारे आपको पर्यायवाची मिले किसके? नर्क के। तो एक प्रश्न में आपको बहुत सी संभावनाएं दिखाई देती। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या चार को देखें। ये है ना, इसमें कहा जा रहा है कि दुर्ग्राह्य, ये शब्द है दुर्ग्राह्य। और पीछे जो पिछले टेस्ट थे उसमें मैंने बताया कि जहां पर दुर उपसर्ग लग जाता है वहां पर समस्याएं खड़ी होती हैं। दुस या दुर इस प्रकार के जब उपसर्ग लगते हैं ना तो वो चीज़ कठिन हो जाती है। असंभव तो नहीं होती है, असंभव शब्द वहां नहीं आएगा, लेकिन वो कठिन हो जाएगा, उसको करना या उसको पाना आसान नहीं होगा। तो यहाँ पर कहा गया दुर्ग्राह्य। अब इसका विलोम बताइए, तो अनुतपत होता है, अवगाह होता है, कूट होता है या विकूट होता है। विकल्प थोड़े अटपटे हैं। ग्राह्य इसका कायदे से विलोम होना चाहिए था, लेकिन ग्राह्य न देकर उसके कुछ समानार्थी यहाँ पर दिए हुए हैं, कोई एक ही सही है, बताइए।
तो चौथे नंबर का ये जो प्रश्न है इसका विकूट हो जाएगा। देखिए, दुर्ग्राह्य का मतलब क्या होता है? जिसे कि ग्रहण करना या उसे प्राप्त करना मुश्किल हो। मूल रूप से ग्राह्य, ग्राह्य का मतलब ग्रहण करना और उसमें दुरुपसर्ग लग गया तो उसे ग्रहण करना काफी कठिन हो। और उसका जो अपोजिट है वो विकूट होगा। विकूट का मतलब होता है सरलीकरण, अर्थात जिसे कि ग्रहण करना सरल हो। ठीक, तो यहाँ पर जो सरलीकरण की प्रक्रिया है उसको विकूटन भी कहा जाता है। तो ये घ वाला इसका सही है। बाकी जो आप देख रहे हैं वो इसके उचित विलोम नहीं है, अवगाह दूसरी बात है, और अनुतपत का भी यहाँ पर कोई अर्थ नहीं लगाया जा सकता है, सिर्फ जो घ वाला है वो सही। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखें जैत्र। अच्छा एक चीज़ और है, यहाँ पर इन शब्दों का अर्थ तो आप जानते हैं ना, अगर नहीं जानते हैं तो इसको जान लीजिए। देखिए अनुतप्त होता है, अनुतपत नहीं होता है। यहाँ थोड़ा सा मात्राओं की अशुद्धि है, वर्तनी अशुद्धि है। तो पश्चातापी, अनुतप्त का मतलब क्या होता है? पश्चाताप करने वाला। अवगाह का मतलब क्या होता है? तो अवगाह का अर्थ होता है कठिन। अभी आपने दुर्ग्राह्य यहाँ चुना है ना, अगर आप अवगाह चुन लेंगे तो ये पर्यायवाची उसका बन जाएगा। कठिन, अथाह, गहरे स्थान को भी, जो गहरी जगह होती है उसको अवगाह कहा जाता है। और कूट का मतलब क्या होता है? तो कूट का एक तो अर्थ होता है, जैसे कूट भाषा में लिखा हुआ है तो सांकेतिक, संकेत से तात्पर्य होता है। इसके अलावा झूठा और जो धोखेबाज होता है उसको भी कहते हैं कि कूट, इसीलिए उसी से बना हुआ है कूटनीति। ठीक है, फिलहाल इसका जो घ वाला है वो सही है। तो सारे शब्दों के अर्थ जान लीजिए, अगर जहां नहीं पता है वहां पे। पांचवें नंबर के प्रश्न को देखें, यहाँ कहा जा रहा है कि जैत्र और अवित्यज, अवित्यज और जैत्र इस प्रकार से दिया है, इन दोनों का अर्थ समान है, दोनों एक ही अर्थ रखते हैं। अब यह दोनों शब्द किसके पर्याय हैं, मतलब ये आपको पता होना चाहिए। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जैत्र और अवित्यज जो है ये आपस में पर्यायवाची है, समानार्थी है, पर्यायवाची है। इसका विलोम आपको तलाशना है। तो यहाँ शंकर शुक्र हो जाएगा, पारद हो जाएगा, पारत हो जाएगा, मतलब पारत यहाँ लिखा है, पारद यहाँ लिखा है, और कोई भी सत्य नहीं है ऐसा भी दिया हुआ है। तो देखिए पांचवा प्रश्न जो है वो थोड़ा सा घुमा के घुमा कर दिया हुआ है। हर चीज़ का विलोम हो या आवश्यक नहीं है। जो चीज़ स्थिर है, मूल अवस्था में पाई जा रही है, उसका विलोम नहीं हो सकता। जो गढ़ी गई चीज़ें हैं उन्हीं का विलोम हो सकता है। अब यहाँ आप इनका अर्थ देखें तो जैत्र और अवित्यज ये पारा को कहा जाता है। जो आप पढ़ते हैं ना रसायन विज्ञान में मरकरी, तो ये एच जी जो होता है इसी को कहा जाता है। और इसके अन्य नाम जो है उसमें संकर शुक्र भी इसको कहा जाता है, पारद भी कहा जाता है और पारद भी कहा जाता है। तो हमें ढूंढना था विलोम और यहाँ मिल गए तीनों समानार्थी, तो इसका हमें घ वाला चुन लेना चाहिए। इसमें से कोई भी सत्य नहीं है और वास्तव में पारा का कोई विलोम नहीं होता। किसी धातु के नाम का आप क्या विलोम ढूंढेंगे, पारा भी एक धातु है। तो घ वाला हो गया। इसके बाद आगे चलते हैं। अब देखिए इस प्रश्न को, इसमें कहा जा रहा है कि उमर रसीद और डोकरा ये दोनों शब्द एक ही है, मतलब दोनों का मतलब तात्पर्य जो है वो एक ही है। इसका विलोम आपको तलाशना है। तो यहाँ पीर दिया है, जईफ दिया है, रंभी दिया है और कम उम्र दिया है। तो पहले तो उम्र रसीद और डोकरा का मतलब आपको पता होना चाहिए। डोकरे को अगर जाने भी दें, ये देहाती शब्द है, डोकरा हो जाएगा।
तो वो अलग चीज़ है। लेकिन उम्र रसीद, उम्र का मतलब क्या होता है? आयु या जो एज होती है आपकी, और रसीद यानी उसमें आपने रसीदी कर ली है, यानी उसे काफ़ी हद तक गुजार लिया है, तो ये उम्र दराज आदमी को कहा जाता है। और डोकरा शब्द भी जो जीर्ण शीर्ण वृद्ध होते हैं उनके लिए इस्तेमाल होता है। अब उसी का विलोम आपको तलाशना है। तो यहाँ जरा देखें, पीर का भी अर्थ होता है वृद्ध, जईफ का भी अर्थ होता है कमजोर या वयोवृद्ध जो होते हैं अवस्था की वजह से कमजोर हो जाते हैं। रंभी का भी वही तात्पर्य होता है, वृद्धावस्था से ही तात्पर्य है। तो इसका जो अपोजिट है वो बचा क्या? कम उम्र, जिसकी की उम्र कम हो यानी अभी युवा अवस्था में है या बच्चा है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सात को देखिए। अवसन्नत्व, ये शब्द है ना, इसका विलोम आपको तलाशना है। तो प्रश्न तो ये उठता है कि अवसन्नत्व का तात्पर्य क्या होता है? तो ये निरुत्साह की अवस्था होती है, दुख को भी कहा जाता है या उत्साह विहीन अगर कोई हो जाए तो उस स्थिति को भी अवसन्नत्व कहा जाता है। ठीक, अब यहाँ पर इसका विलोम आपको तलाशना है। तो निश्चित रूप से जो उत्साह की अवस्था होगी या दुख से बाहर सुख की अवस्था होगी वही इसका विलोम होगा। तो इसमें देखिए अंदोह दिया है, अभिषंग दिया है, अरुंतुद दिया है और अनद्य दिया है। बताइए। तो देखिए अरुंतुद का मतलब क्या होता है? मन को दुखाने वाला, और एक शत्रु को भी कहा जाता है अरुंतुद, क्योंकि शत्रु भी मन को दुखाता है। और अनद्य का मतलब क्या होता है? तो अनद्य का तात्पर्य होता है जो सफेद सरसों होती है उसको भी कहा जाता है, और विशेष रूप से जो खाने योग्य ना हो उसके लिए इस्तेमाल होता है, ये है। और अंदोह का क्या तात्पर्य होता है? दुख और खटका, मतलब खटका लग गया या दुख लग गया, वो वाली बात है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि तीन तो समानार्थी ही हैं, तो फिर विलोम बचा क्या? इसका विलोम बचता है ख वाला, अभिषंग। अभिषंग जो होता है ये सुख की अवस्था को कहा जाता है, मंगल को कहा जाता है। हालांकि इसके कई सारे अर्थ होते हैं, तो उन अर्थों में कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ जो इसका अर्थ है अवसन्नत्व का क्या हो जाएगा? अभिषंगता या अभिषंग हो जाएगा। बाकी जितने हैं वो इसी के समानार्थी मालूम होते हैं। इसके बाद प्रलय का देखिए, प्रलय का विलोम क्या होता है? रेश होता है, प्रहाणी होता है, अनुद्यत होता है, सरिष्टि होता है। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो इसमें अगर आप देखें तो बाकी जितने हैं ना, रेश, प्रहाणी और अनुद्यत, ये सब इसके समानार्थी हैं, इसके पर्यायवाची समझ लीजिए। जो सरिष्टि है, ये सरिष्टि शब्द है, इसी को बाद में बिगाड़ कर हिंदी में सृष्टि बना दिया गया। ये संस्कृत का शब्द है, इसी को सृष्टि में तब्दील कर दिया गया। बात वही है, मतलब सृजन करना। तो प्रलय मतलब विनाश और सृष्टि मतलब सृजन करना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए। यहाँ दिया है द्युतिमा, अपशा, अर्कत्व, जहूर और उद्योत। इसमें से काफी सारे शब्द आपने पिछले टेस्ट में देखे होंगे, तो इनके अर्थ आपको मालूम होने चाहिए। यहाँ भी आप देख लीजिए, चमक से तात्पर्य, द्युतिमा मतलब उजाला या चमक, रोशनी। अपशा का भी वही तात्पर्य है, अर्कत्व का भी वही तात्पर्य है, जहूर का भी मत, मतलब जो होता है उजाला ही होता है, रोशनी होता है। उद्योत का भी वही तात्पर्य है। अब इसका उल्टा खोजिए, तो इसका अर्थ यहाँ पे उजाला है तो अंधेरा चुनना है हमें, कौन सा होगा? त्विषा होगा, रोचि होगा, वरहा होगा या नीरसता होगा? बताइए इसमें से कौन सा होगा? और प्रश्न संख्या नौ का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें नीरसता हो जाएगा। नीरसता का तात्पर्य क्या है? देखिए चमक का मतलब होता है कि कांति उसके अंदर है, आभा है, तो कांति विहीन अर्थात रस विहीन मतलब नीरस। नीरस उसको कहा जाता है ना जिसके अंदर कोई रस ना हो या कोई चमक या कोई जो तेज है वो बचा ना हो। तो यहाँ घ वाला इसका हो जाएगा। बाकी जितने आप देख रहे हैं ना, त्विषा, रोचि और वरहा, ये सब इसके पर्यायवाची है, मतलब सब आपस में समान अर्थ रखते हैं। इसके बाद दसवें नंबर के प्रश्न को देखें, मूल्यवान का विलोम आपको ढूंढना है। अल्पकृत होता है, अवस्तु होता है, अर्जल होता है या सभी सत्य हैं, ये वाला हो सकता है, बताएं।
तो देखिए, मूल्यवान का मतलब कीमती आप जानते ही हैं। अब इसमें अल्पकृत, अवस्तु, अर्जल, ये जितने भी हैं, इनका मतलब क्या होता है? मूल्यविहीन, जिनका कि कोई मूल्य ना हो, बेकार। तो अल्पकृत यानी जिसे कि कम दाम देकर कृत किया गया हो, यानी क्रय किया गया हो, अर्थात खरीदा गया हो। अवस्तु यानी ऐसी कोई वस्तु जो कि काम के लायक ना हो, उसमें अ लगा दिया यानी बेकार हो गया। और अर्जल का भी वही तात्पर्य होता है, तो घ वाला हो जाएगा, ये सभी इसके विलोम होंगे। इसके बाद आगे चल देखें प्रश्न संख्या ग्यारह को। इसमें कहा जा रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी ने बेफजूल में राजपूतों से बैर मोल ली। अब यहाँ से वर्तनी शुद्धि शुरू होती है। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है ये राजपूतों से काफ़ी ज़्यादा टकराव करता है और महत्वाकांक्षी रहता है, तो ये अपने साम्राज्य का विस्तार करने के चक्कर में रहता है। राजपूत एक नंबर के जिद्दी और बहादुर योद्धा होते हैं, तो वो अपनी मातृभूमि को दाव पर नहीं लगने देते हैं, लड़ जाते हैं, जान पर खेल जाते हैं। तो बहुत प्रसिद्ध चीज़ें हैं वो सब। खैर, तो यहाँ पर ये कहा गया कि बेफजूल में उसने राजपूतों से बैर मोल ली और सही बात है, उसका बहुत सारा समय इसमें बर्बाद हुआ क्योंकि राजपूतों को हराना यह असंभव चीज़ है, मर जाएंगे लेकिन हार नहीं मानेंगे। तो यहाँ पर शुद्ध रूप इसका तलाशना है, यानी बेफजूल जो शब्द है ना वो गलत है, गलत तरीके से लिखा गया है। शुद्ध क्या होगा? फिजूल होगा, फजूल होगा या फजूल होगा, फजूल होगा या फजूल होगा। मतलब यहाँ पे फ के नीचे ऐसे बिंदी है और बेफजूल इस प्रकार से बेफिजूल लिखा है, यहाँ बेफजूल था। बताइए कि इसमें से शुद्ध रूप क्या है। तो जो ग्यारहवां प्रश्न है ना, इसका करेक्ट आंसर इसमें से देख लीजिए पहले, जो इसका ग वाला है वो हो जाएगा फजूल, इस प्रकार से लिखा जाता है। यहाँ बिंदी होती है और ऐसे लिखते हैं, लिखने का सही तरीका है, बेकार। इसके बाद आगे चलते हैं, बाकी तरीके गलत हैं उन्हें आप देख सकते हैं। बारहवें नंबर के प्रश्न को देखें, यहाँ पर भी वर्तनी शुद्धि वाला ही है, तो शुद्ध अशुद्ध युग्मों में से एक गलत युग्म है उसका आपको चयन करना है और चार विकल्पों में से कोई एक चुनना है। तो इसमें देखिए नीचे देखिए यहाँ पे पहले विकल्प दिया है और उसके बाद उसका जो दूसरा वाला रूप दिया है, मतलब एक से ज़्यादा भी गलत हो सकता है। इसको आप ध्यान से देखें ना, जरा छोटा करना पड़ेगा और छोटा कर लीजिए। अब देखिए यहाँ देखिए ये युग्म दिया है, ठीक है, एक तरफ शुद्ध एक तरफ अशुद्ध इस प्रकार से दिया है और उसमें से आपको चुनाव करना है, तो एक से ज़्यादा भी आप चुन सकते हैं। जो गलत है उसकी तलाश करनी है, तो यहाँ द्वंद्व दिया है और द्वंद्व दिया है, मतलब इसमें देखें आप यहाँ पे इसे आप बड़ा कर लीजिए और ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो द्वंद्व शब्द लिखा है ना उसमें आधा ना नहीं है, सिर्फ ऊपर बिंदी है और यहाँ पर उसमें आधा ना घुसेड़ दिया है। इसके बाद पुनर्वास को लिखने का तरीका देखिए, व पे उड़नतु र है, यहाँ पे न पे है। तूफान में यहाँ पर बिंदी लगा रखा है फ के नीचे, ध्यान से देखिएगा, और यहाँ पर वो बिंदी गायब है। इसके बाद षड्यंत्र को लिखने का तरीका ये देखिए, कुछ इस प्रकार से और कुछ इस प्रकार से। तो बताइए कि इसमें से शुद्ध कौन सा है। माफ कीजिएगा, यहाँ पर गलत युग्म की तलाश करनी है, तो जो अशुद्ध है वो खोजना है। बताइए, देख लीजिए इसे। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से द वाला हो जाएगा, मतलब जो लास्ट वाला है, कोई भी कोई भी जो है वो इसमें से गलत नहीं। इसे अगर देखा जाए तो इसमें इधर वाला जो है वो शुद्ध था, ठीक है, इधर वाला जो था वो अशुद्ध था। तरीका यही होता है, ये जो द्वंद्व लिखा है ना, द्वंद्व को ऐसे लिखा जाता है। और इसके बाद यहाँ बिंदी जो है वो आवश्यक होती है, आधा ना नहीं रहेगा। तूफान को लिखने का तरीका, षड्यंत्र को लिखने का तरीका, और इधर वाले जो लिखे हैं वो अशुद्ध हैं, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या तेरह को देखिए। अब यहाँ लिखा हुआ है कि सुमेरु पर्वत का महत्व शंभु ही जानते हैं, शंभु ही जानते हैं, ऐसा लिखा हुआ है।
अब इसमें आपको तीन शब्द जो है वो रेखांकित करके रखे हुए हैं। सुमेरु के नीचे रेखांकन है, महत्व के नीचे रेखांकन है और शंभु जो लिखा हुआ है, भ पे बड़े ऊ की मात्रा है, उसके नीचे रेखांकन है। तो इनका शुद्ध युग्म या शुद्ध जो त्रयी है, तीन शब्द है तो त्रयी है, वो आपको खोजनी है। सुमेरु ऐसे लिखा जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, र पे बड़े ऊ की मात्रा लगी है, सुमेरु, ठीक, तो उसको कर दिया है सुमेरु, यानी छोटे ऊ की मात्रा कर दिया है। महत्व को लिखा है वैसे ही जैसे यहाँ पर लिखा था, और शंभु में छोटे ऊ की मात्रा लगी हुई है जहाँ ये बड़े ऊ की मात्रा लगी थी। इसके बाद सुमेरु लिखा है, महत्व लिखा है और शंभु लिखा है, कुछ खास परिवर्तन नहीं आया। सुमेरु लिखा है, महत्व लिखा है, अब यहाँ आधा त जो है वो दो बार आया है, ध्यान दीजिएगा महत्व में, और शंभु लिखा है। इसके बाद कोई जोड़ा ठीक नहीं है, ये भी कहा जा सकता है। तो इसमें देखकर स्पष्ट मालूम होता है कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो ग हो जाएगा, सुमेरु ही होता है, सुमेरु नहीं होता है, ठीक है। सुमेरु होता है, महत्व होता है, मतलब त ऐसे रहेगा, उसमें एक आधा त और रहेगा, और शंभु में भ पे छोटे ऊ की मात्रा रहेगी। तो ये वाला जो पेयर है ये परफेक्ट। इसके बाद आगे चलते हैं। साधु स्वप्न दृष्टा होते हैं, साधु स्वप्न दृष्टा होते हैं, लिखने का तरीका देखिए। अब इसमें गलत वर्तनी किसकी है ये आपको बताना है। साधु की, स्वप्न दृष्टा की, दोनों की, या वाक्य में संज्ञा दोष है, या आप, आप कह के अपना पल्ला झाड़ सकते हैं। तो देखिए इसमें जो करेक्ट आंसर है वो ग वाला हो जाएगा। स्वप्न दृष्टा ऐसे नहीं लिखा जाता है। और दूसरी चीज ये है कि जो साधु शब्द लिखा है ना वो साधु होता है, साधु ऐसे लिखा जाता है। साधु की वर्तनी आपने देखी, लेकिन स्वप्न दृष्टा में क्या गड़बड़ी है? स्वप्न दृष्टा नहीं होता है, स्वप्न दृष्टा होता है। तो यहाँ जो दृष्टा है ना वो ऐसे लिखा जाएगा, ये लिखने का तरीका है, ना कि ये वाली री की मात्रा लगाएंगे। ये लिखा जाता है लेकिन गलत होता है, वर्तनी उसकी गलत होती है, तो दोनों यहाँ पर गलत है और इसीलिए हमने ग को चुन रखा है। इसके बाद पंद्रहवें नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। वो यहाँ पर ऊपर दिया हुआ है, वांगमय लिखा है, ठीक है, वांगमय शब्द है। अब इसकी शुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है क्योंकि ये गलत लिखा है। तो यहाँ पर वांगमय लिखा है, मतलब आधा ग देखिए ध्यान से इसमें बीच में आ गया। यहाँ वांगमय लिखा है, मतलब जो क ख ग घ अंग होता है ना ये वाला, वो लगा हुआ है और उसके नीचे ऐसे ग लटका हुआ है, इस प्रकार से लिखा जाएगा। या फिर जो अंग है उसके नीचे आप हलंत लगाकर लिखेंगे इस प्रकार से वांगमय, और ग जो है वो आधा रहेगा। या कोई भी तरीका सही नहीं है, तो वांगमय को लिखने का सही तरीका बताइए। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, आयोग भी पूछता है। और इसे अगर आप देखें तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा इसका ख वाला। ख वाले को देखें, वांगमय ऐसे लिखा जाता है, कहीं कहीं ऐसा भी लिखा दिखाई देता है, लेकिन ये भी परफेक्ट नहीं है। सबसे सही तरीका जो है वो यही है, वांगमय। मतलब यहाँ पे ग आधा तो रहेगा लेकिन वो नीचे लटका रहेगा, मतलब ये अंग है उसके नीचे ऐसे लिखने का जो तरीका होता है, सही तरीका आपको इस्तेमाल करना है, तो ये वाला सही है। इसके बाद आगे चलते हैं। अच्छा, वांगमय का मतलब क्या होता है जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके बाद सोलहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, इस वीरान जीवन से उल्लास जा चुका है। कोई निराशावादी आदमी जो है इस वाक्य को लिखा है, तो इसमें आप देखिए, इस वीरान जीवन से उत्साह जो उल्लास है वो जा चुका है। अब उपरोक्त वाक्य में किस प्रकार का दोष है ये आपको देखना है। तो सर्वनाम संबंधी दोष है, वर्तनी में भी कौन सा दोष होता है ये मालूम होना चाहिए ना। तो सर्वनाम संबंधी दोष है, कारक का दोष है, या विशेषण की गलती है, या संज्ञा संबंधी गलती है, बताइए।
और ये जो सोलहवां प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा। यहाँ विशेषण की गलती है। इस वीरान जीवन से उल्लास जा चुका है, इसमें विशेषण का जो प्रयोग किया गया है ना वो सही नहीं है। वीरान शब्द जो है यहाँ पे जो लगाया गया है ये विशेषण है, अब ये जीवन के साथ नहीं लगना चाहिए था। मतलब इस एकाकी जीवन से उत्साह जा चुका है या उल्लास जा चुका है, इस प्रकार से आप लिखेंगे। लेकिन वीरान शब्द जो है ये किसी जगह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, किसी की जिंदगी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो विशेषण का सही जगह पर इस्तेमाल होना चाहिए। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हमारे सामानों का ख्याल रखिएगा। ठीक, ये वाक्य कहा गया है, कोई सामान वामान रख कर गया है और हिदायत देकर गया है कि भाई हमारे सामानों का ख्याल रखिएगा। अब इसमें गलती कहाँ पर है? बोल तो देते हैं लेकिन गलती है इसमें, तो बताइए सर्वनाम की गलती है या वचन की गलती है या दोनों यहाँ पर गलत है या कुछ भी गलत नहीं है, सब सही है, बेकार में परेशान कर रहे हैं। तो सत्रहवें का हो जाएगा, इसमें पहले देख लीजिए। तो इसे अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें दोनों की गड़बड़ी है। हमारे सामानों का ख्याल रखिएगा, हमारे मतलब क्या, यहाँ पर कोई एक आदमी कह रहा है ना तो वो सिर्फ मेरे कहेगा, तो मेरे सामानों का ख्याल रखिएगा, मतलब सर्वनाम की गड़बड़ी है, हमारा मेरा ये सब सर्वनाम शब्द है। और वचन की गड़बड़ी है यहाँ पे, हमारे सामान का ख्याल रखिएगा, सामानों कोई शब्द नहीं है, ठीक, तो यहाँ सामानों अर्थात बहुवचन बना दिया गया, तो दोनों की त्रुटि है। एक साथ कई सारे लोग तो ये कहेंगे नहीं कि हमारे सामानों का ख्याल रखिएगा, हर आदमी अपने अपने लिए जिम्मेदार है ना, तो एक व्यक्ति के लिए यहाँ पर बहुवचन का इस्तेमाल करना ये वचन संबंधी भी गड़बड़ी है, और ये जो सर्वनाम इस्तेमाल किया गया है वो गड़बड़ है यहाँ पे, तो ग वाले को चुना। इसके बाद अट्ठारहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, यदि किसी वाक्य में अनावश्यक विभक्ति का इस्तेमाल किया जाए, विभक्ति का इस्तेमाल ये वाक्य को संजीदा बनाता है, लेकिन अगर अनावश्यक लगा दिया जाए तो वाक्य में दोष पैदा हो जाता है। अब वो दोष किस प्रकार का कहलाएगा, मतलब उसको क्या कहेंगे, संज्ञा दोष कहेंगे, लकार दोष कहेंगे, कारक तथा लकार दोष कहेंगे या कारक दोष कहेंगे। विभक्ति का आप गलत गलत जगह पर प्रयोग कर रहे हैं या आवश्यकता नहीं है तब घुसा रहे हैं, और इसका घ हो जाएगा, ये कारक दोष होता है। विभक्ति क्या होती है, वो भी तो जोड़ने का ही काम करती है, तो अगर उसकी अब आप गड़बड़ी करते हैं या उसे गलत जगह पर, जैसे जहाँ पर जो लगाना है वो नहीं लगा रहे हैं, तो वो कारक का दोष होता है। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए उन्नीसवां प्रश्न, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, यानी गलत है, उसकी तलाश आपको करनी है। तो आप लोग अपनी अपनी रजाई ले लीजिए, ठीक, जाड़े का मौसम है, ठंडी लग जाएगी। और यह पानी का कुआँ कैसे सूख गया, प्रश्न पूछा गया। और दादाजी की बीमारी चिंतनीय है, बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। यहाँ पर उन्नीसवें प्रश्न को आप देख रहे हैं ना, देखिए इसका घ हो जाएगा, ख तथा ग दोनों इसमें गलत है, ख और ग जो दोनों दिया है ना वो दोनों गलत है यहाँ पे। कैसे गलत है, तो यह पानी का कुआँ कैसे सूख गया, साफ साफ दिख रहा है कुआँ है तो वो तेल का तो निकलेगा नहीं, तेल के कुएँ को यहाँ सूखने की बात हो नहीं रही है, यहाँ पानी का कुआँ ही रहेगा, तो कुआँ ही पर्याप्त है, आप पानी का लिखें फालतू में कोई आवश्यकता नहीं है। यह कुआँ कैसे सूख गया, पर्याप्त है। और दादाजी की बीमारी चिंतनीय है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए वैसे ये वाक्य जो है वो आमतौर पे सही माना जाता है, लेकिन दादाजी की बीमारी शोचनीय है। शोचनीय, शोच शब्द जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल होगा, चिंतनीय जो है वो परफेक्ट नहीं है। हालाँकि कुछ मामलों में इसे सही माना जाता है, लेकिन फिलहाल यहाँ पर दोनों, और आयोग ने भी इसी वाक्य को यहाँ पर गलत ठहराया था, तो इसका जो ख और ग वाला है वो दोनों सही, शोचनीय यहाँ पर होगा। इसके बाद आगे चलते प्रश्न संख्या बीस को देखिए। अपनहुति एक दोषपूर्ण शब्द है, मतलब इसको लिखा गलत तरीके से गया है, ये बताने का तात्पर्य है। इसका शुद्ध रूप क्या होगा, मतलब इस प्रकार से अपनहुति लिखेंगे, मतलब न जो है वो प के साथ चिपका हुआ है, यहाँ अलग अलग कर दिया गया है अपनहुति, या फिर अप और ह के नीचे ऐसे हलंत लगा दिए और उसके बाद नुति लिख दिए, तो ये सब शब्द यहाँ पे लिखे हैं। अब इसमें से आप देखकर बताइए कि शुद्ध रूप इसका क्या होगा। बीसवां और बीसवां प्रश्न जो है इसका राइट आंसर ग हो जाएगा। अपनहुति जो लिखा है ना, अब यहाँ थोड़ा सा इसको भी लिखने में गड़बड़ हो गई है। इसका लिखने का जो सही तरीका है वो इस प्रकार से होगा, मतलब ह लिखेंगे, उसके नीचे ऐसे र रहेगा और माफ कीजिएगा न रहेगा और ऐसे लिखा जाएगा, ये सही तरीका है। यहाँ ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, कंप्यूटर ने एक्सेप्ट नहीं किया तो वो ह में हलंत लग गया है। चलिए ग वाला इसका सही है। वैसे अपनहुति का मतलब क्या होता है जरा बताएँ। अपनहुति का मतलब होता है छिपाने या गुप्त रखने का भाव, मतलब किसी चीज को आप छिपा रहे हैं तो वो भावना कहलाएगी अपनहुति। इसके बाद इक्कीसवें प्रश्न को देखें। अब यहाँ पर वाक्यांश के लिए एक शब्द आरंभ होता है, प्रगल्भ होने की अवस्था। प्रगल्भ होने की जो अवस्था होती है उसको क्या कहा जाता है बताइए। प्रगल्भता कहा जाता है, ढिठाई कहा जाता है, धृष्टता कहा जाता है या सभी कहा जाता है, बताएँ। तो इसे अगर आप देखें तो प्रगल्भता का मतलब क्या होता है, ढिठाई ही तो होता है। तो इसमें जो राइट आंसर है वो इसका आप खोज लीजिए, फिर इसमें से कौन सा होगा, इसका सभी हो जाएगा, जितने हैं वो सभी कहे जाते हैं, धृष्टता, ढिठाई, प्रगल्भता, वही बात है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखें बाईसवें नंबर के प्रश्न को। ग्रीष्म ऋतु में भरी दोपहरी में गाया जाने वाला जो राग होता है, आजकल तो गाने का प्रचलन जो है वो सिर्फ स्टेज शो तक ही सीमित है, लेकिन पहले के जो किसान होते थे वो एक नंबर के गवैये होते थे, मतलब बढ़िया संगीतकार होते थे। जब खेत में वो अपना काम वाम कर लेते थे, थके हारे रहते थे, तो जो मेड़ होती थी ना खेत की, उस पर बैठकर सुस्ताते थे और बिरहा अलापते थे या चैती अलापते थे, मधुश्रावणी गाते थे, जैसा मौसम रहता था, जैसा पहर रहता था, उसके हिसाब से गाते थे। तो भरी दोपहरी जो ग्रीष्म ऋतु की होती थी, चिलचिलाती धूप, तो किसी छाया में बैठकर वो अपनी रोटी और पानी जो है उसको खा रहे होते थे, तो उस समय वो गाना गाते थे। अब ये कौन सा राग होता है, कुंतल होता है, लांगल होता है, बिलावल होता है या कोई नहीं होता है, बताइए। तो बाईसवें नंबर का ये जो प्रश्न है ना, इसका कुंतल हो जाएगा, ये कुंतल राग होता है। हालाँकि लांगल और बिलावल भी राग होते हैं, इनको भी गाने का एक समय होता है। हिंदुस्तानी संगीत और कर्नाटक संगीत ये भारतीय शास्त्रीय संगीत की दो ब्रांचेज हैं। तो कर्नाटक संगीत में कोई लय ताल जो है वो फिक्स होती है, मतलब उसमें गाने वाने का कोई समय नहीं होता है, एक निश्चित तरीका होता है, उसी से गाना होता है, नियम बड़े कठोर होते हैं। हिंदुस्तानी संगीत में फ्लेक्सिबिलिटी होती है, लचीलापन होता है, इसमें बहुत सारे राग होते हैं और उनको गाने का एक खास मौका है, समय होता है, उसी समय गाया जाता है, ये बात है। तो इसमें कुंतल होगा, ठीक है। कुंतल वैसे बालों को भी कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर राग का नाम। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सावन के महीने की जो चौथी रात्रि होती है उसके लिए कौन सा शब्द इस्तेमाल किया जाता है? तो मधुश्रावणी कहा जाता है, मास रात्रि कहा जाता है, श्रावणी कहा जाता है या यशोधरा कहा जाता है? अब देखकर बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो 23 का घ वाला हो जाएगा, यशोधरा कहा जाता है, ठीक। यश को धारण करने वाली अर्थात कीर्ति को धारण करने वाली कीर्तिमयी जो स्त्री है उसको यशोधरा कहते हैं। यशोधरा किसका नाम था वो आप सभी जानते हैं। लेकिन सावन के महीने की जो चौथी रात्रि होती है ना, काफी अच्छी सुकून वाली होती है, ऐसा माना जाता है, तो उसको यशोधरा कहते हैं। बाकी जितने जैसे मधुश्रावणी एक राग का नाम है, ये सावन के महीने में जब मेघ बरसने लगते हैं तब गाया जाता है। मास रात्रि यानी महीने की रात्रि, श्रावणी मतलब सावन से संबंधित, तो ये वाला घ वाला इसका सही है फिलहाल। इसके बाद चौबीसवें नंबर के प्रश्न को देखें, बादलों की घनीभूत घटा, ठीक, एक वाक्य, और राग मेघ की एक रागिनी, दोनों वाक्यांश हैं, मतलब दो वाक्य आपके सामने दिए हैं। पहला वाक्य जो है उसमें कहा गया कि बादलों की घनीभूत घटा, और दूसरे वाक्य में कहा गया कि राग मेघ जो है, मेघ राग गाया जाता है ना, दीप राग है, मेघ राग है, ये सब रागों के नाम होते हैं, तो उसकी एक रागिनी। अब दोनों वाक्यांश के लिए एक ही शब्द यहाँ पर काम करेगा, वो शब्द कौन सा है? तो उसको मेघमाला कहा जाता है, कादम्बरी कहा जाता है, कादम्बिनी कहा जाता है, या क और ग दोनों कहा जाता है, मतलब क वाला ये वाला और ग वाला ये वाला, बताइए। तो चौबीसवें का घ ही होगा, क तथा ग दोनों कहा जाता है। मेघमाला यानी बादलों की पूरी लड़ी लगी हुई है, उसको कहेंगे मेघमाला, तो वो घनीभूत घटा होती है, वो बरस के ही जाती है, ऐसे नहीं मानती है, ठीक है, तो मेघमाला होगा। और राग मेघ की एक रागिनी को भी मेघमाला कहा जाता है, और उसी मेघमाला का दूसरा नाम है कादम्बिनी। कादम्बिनी जो है ये मेघमाला अर्थात बादलों की जो लंबी लड़ी होती है ना, उसी को कहा जाता है। ये कादम्बरी शब्द जो है ये अलग है, कादम्बरी का इससे कोई लेना देना नहीं है, तो इसका क और ग दोनों सत्य है, इसलिए हमने घ को चुन रखा है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है अगला यानी पच्चीसवां, घुघराले बालों वाला मनुष्य, जिसके बाल जो है वो घुघराले हैं, ये एक वाक्य है, इसके लिए आपको शब्द खोजना है। और ऐसा व्यक्ति जिसके कि केश शेर के अयाल के समान शोभायमान हो, जो नर शेर होता है ना, मादा नहीं, मादा जो शेरनी होती है उसके अयाल नहीं होते, लेकिन पुरुषों की जैसे दाढ़ी होती है वैसे ही शेर के भी दाढ़ी होती है, तो काफी अच्छा शानदार दिखाई देता है। और इसके शोभायमान जो अयाल होते हैं उनके लिए, मतलब घुघराले बाले वाले मनुष्य के लिए एक शब्द आपको खोजना है और समान शब्द यहाँ काम करेगा। ऐसा व्यक्ति जिसके कि केश शेर के जो अयाल होता है उसके समान शोभायमान हो, उसको क्या कहेंगे? उसको बर्बरीक कहेंगे, गुडाकेश कहेंगे, मेचक कहेंगे या छल्लेदार कहेंगे, बताइए। तो देखिए इसमें जो करेक्ट आंसर है उसका पहले देख लीजिए, बर्बरीक कहा जाएगा। जो राइट आंसर है वो क्या होगा? बर्बरीक का इसमें जो शब्द है उसको हम चुनेंगे। घुघराले बालों वाला जो इंसान होता है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं बर्बरीक को, और जो शेर के अयाल के समान शोभायमान केश होते हैं वैसे धारण करने वाले व्यक्ति को भी बर्बरीक कहा जाता है। गुडाकेश का मतलब यहाँ पर जो घुघराले बाल है वो तो होगा, लेकिन शेर के अयाल से उसका कोई कनेक्शन नहीं है। मेचक का मतलब बहुत ज़्यादा काले बाल, और जो छल्लेदार लिखा है इसका मतलब छल्ले युक्त, तो क वाला सही है इसका। इसके बाद छब्बीसवें नंबर के प्रश्न को देखें, द्रोण।
अब ये एक शब्द है, अब इसका आपको अर्थ बताना है, यानी वाक्य की तलाश करनी है। यहाँ शब्द दे दिया है, वाक्य खोजना है। तो विशलकरणी संजीवनी को धारण करने वाला रामायणकालीन पर्वत, विशलकरणी यानी रोगहारिणी संजीवनी जो थी, संजीवनी बूटी आप जानते हैं, हनुमान जी लेने गए थे, पूरा पहाड़ लेकर आते हैं, ठीक है, तो वो वाली संजीवनी को धारण करने वाला रामायणकालीन पर्वत। इसके बाद प्राचीन मापन की इकाई जो कि चार आढ़क बत्तीस सेर के बराबर होती थी, नापने के लिए इस्तेमाल होती थी, वजन नापने के लिए, मात्रा नापने के लिए। और महाभारत के एक वीरोत्तम ब्राह्मण, मतलब द्रोणाचार्य की बात हो रही है, तो सभी सत्य हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। देख लीजिए, संजीवनी को धारण करने वाला जो पर्वत था उसको द्रोणगिरी कहा जाता था। आपने थोड़ा भी अगर इसमें पढ़ा होगा या रामानंद सागर का जो सीरियल है वो देखा होगा, तो द्रोणाचल पर्वत से वो जाते हैं वहाँ पे, तो उन्हें पहचान भी नहीं आता है कि संजीवनी कौन सी है। सारी जो बूटियाँ हैं वो चमक रही होती हैं, तो वो अपनी बुद्धि लगाते हैं कि हम वैद्य तो है नहीं, वैद्य तो वहाँ समुद्र के किनारे बैठे हुए हैं, सुषेण वैद्य, तो उनको हम पहाड़ दिखा देंगे, वो अपना सेलेक्ट कर लेंगे उसमें से, तो वो पूरा पहाड़ ही लेकर चलते बनते हैं। बल की उनके पास कोई कमी नहीं थी, बुद्धि की भी कोई कमी नहीं थी। और उसके बाद एकदम उत्तर से वो सीधा दक्षिण की ओर यात्रा करते हैं और रात ही रात में अपनी यात्रा पूरी करके सूर्योदय से पहले आ जाते हैं। तो वो संकट मोचन हनुमान जी का स्वरूप है। अब यहाँ पे ये क वाला सही है। और जो प्राचीन मापन की प्रणाली है उसमें द्रोण एक नापना होता है, नापने का औजार होता है, उससे नापा जाता है, परिमाण नापने के लिए इस्तेमाल होता है। और महाभारत में द्रोणाचार्य थे ही, उनको द्रोण इसीलिए कहा जाता था क्योंकि दोने में उनको रखकर उनका पालन पोषण किया गया था। मतलब जब वो पैदा हुए तो उनको ढकने के लिए वस्त्र भी नहीं था, इतनी गरीबी थी, तो उनको पत्ते, पत्ते का जो दोना होता है उसमें लपेटा गया। तो घ वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ऐसी सिद्धि जिसे कि आकाश में उड़ने की योग्यता के रूप में देखा जाए, मतलब कहा गया कि ऐसी सिद्धि जिससे कि आकाश में उड़ने की योग्यता प्राप्त हो जाए। अष्ट सिद्धि नवनिधि, मतलब आठ सिद्धियाँ हैं और नौ निधियाँ हैं, और इनको जो अपने अंदर आत्मसात कर ले वो महावीर कहलाएगा। तो हनुमान जी के पास ये सब कुछ है, आपने हनुमान चालीसा में पढ़ा होगा, अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता, तो वो वाला। अब इसमें ऐसी सिद्धि होती है जो कि आकाश में उड़ने की योग्यता दे दे, तो हनुमान जी आकाश में उड़ सकते थे। अब यहाँ पर वो जो सिद्धि है उसको कहा क्या जाता है? महाविद्या कहा जाता है, भूचरी कहा जाता है, शांकनी कहा जाता है या खेचरी कहा जाता है? बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा इसमें से घ वाला, खेचरी। खेचर मतलब होता है पक्षी, और पक्षी के समान उड़ने की अगर बिना पंख के ही क्षमता प्राप्त हो जाए तो उसको कहेंगे खेचरी सिद्धि। ठीक, तो ये वाला हो जाएगा। बाकी जितनी है वो भी सिद्धियाँ हैं, महाविद्या, भूचरी और शांकिनी, और ये तीनों सिद्धियाँ जो हैं वो शमशान में बैठकर साधना करने पर प्राप्त होती। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट को देखें। यहाँ कहा गया कि पैसा लेकर मातम करने वाले जो पेशेवर लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है? संवेदनाओं की जो होलिका है वो यहाँ दहन हो जाती है। मातम करने के लिए भी लोग चाहिए होते हैं, क्योंकि किसी की आंख से आँसू नहीं निकल रहा होता है, तो इनको पैसे दिए जाते हैं कि भाई रो पीटो वहाँ बैठकर। ठीक, तो उनको नौगाहर कहा जाता है, रुदाली कहा जाता है, या दोनों सही है या दोनों गलत है, इसमें से कौन सा होगा? तो दोनों सही है, नौगाहर भी कहा जाता है, रुदाली भी कहा जाता है। ये किराए पर, ठेके पर रोने का काम करते हैं। सुनने में थोड़ा विचित्र लग सकता है, लेकिन ये समुदाय है और अभी भी है।
इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर जो नेक्स्ट है उसको देखते हैं। प्रश्न संख्या उनतीस आपको दिखाई दे रहा है, न डगए न भगए, यहाँ ध्यान से देखें, न डगए न भगए जिय जान शिलीमुख पंच धरे रत्नायक हैं। तो वाक्य के टेढ़ेपन पे मत जाइए, यहाँ कुल मिलाकर हमें देखना है शिलीमुख को, क्योंकि उसी के नीचे अंडरलाइन है। ठीक, अब ये जो रेखांकित शब्द है इसके लिए आपको वाक्यांश तलाशना है। शिलीमुख का मतलब क्या होता है कुल मिलाकर ये बताना है। तो देखिए इसमें बिना सोच विचार किए युद्ध में कूद जाने वाला बेवकूफ जो होता है, मतलब अपनी शक्ति पर विचार नहीं किया, अपनी तैयारी पर विचार नहीं किया और एकदम से जाके मैदान में कूद गया, मरेगा निश्चित रूप से, तो उसको कहते हैं शिलीमुख। या फिर काला भंवरा जो होता है उसको शिलीमुख कहते हैं। शिलीमुख जो शब्द है ये आयोग दे चुका है कई बार परीक्षाओं में। इसके बाद बस्तिक और सूचिका बाणों का जो पुंज होता है उसको कहा जाता है, या उपरोक्त सभी जितने दिए हैं सभी को कहा जाता है। तो यहाँ पर घ वाला हो जाएगा, सभी को कहा जाता है। बिना सोचे विचारे अगर मैदान में कूद पड़ने वाला बेवकूफ़ है जो कि मरने के लिए आया है सिर्फ, तो उसको भी शिलीमुख कहते हैं। और जो काला भौरा होता है उसको भी शिलीमुख कहा जाता है। जो बस्तिक और सूचिका बाण होते हैं, बस्तिक बाण ऐसा बाण होता है ना कि उसको अगर एक बार आप संधान कर दीजिए धनुष पे रख के और जहाँ पे जाके वो लगेगा, मतलब जिस व्यक्ति के शरीर में लगेगा, तो जाहिर सी बात है कि वो व्यक्ति उसको जैसे योद्धा खींच कर निकालते हैं ना, तो वो निकालेगा तो उसका जो आगे का ये शीर्ष भाग ये वाला होता है ना, वो उसी शरीर में रह जाएगा और अंदर जहर फैलेगा और वो मर जाएगा। ऐसा होता है बस्तिक बाण, उसका ये फल बाहर नहीं निकलेगा। और सूची का बाण जो है ये बड़ा बारीक होता है, मतलब एकदम सूची यानी सुई की तरह से होता है, बहुत बारीक लक्ष्य को भेदने के लिए काम आता है। तो ये सब चीज़ें घ वाला हो जाएगा। अर्जुन ने द्रौपदी के स्वयंवर में जो मछली की आंख को भेदा था तो वो सूची का बाण ही था, काफी बारीक होता है। देवदत्त का सही अर्थ स्पष्ट करने वाला वाक्य आपको चुनना है, मतलब देवदत्त एक शब्द है, उसके लिए आपको वाक्यांश तलाशना है। तो यहाँ पर क वाला दिया है गौतम बुद्ध का चचेरा भाई जो कि बुद्ध से ईर्ष्या करता था, निश्चित रूप से वो संघ पे कब्जा करना चाहता था, लेकिन बुद्ध के दबदबे की वजह से उसकी दाल नहीं गलती थी। और शरीर की पांच वायुओं में से एक जिससे कि जम्हाई आती है, जो शरीर का पूरा ढांचा है ना उसके अंदर वायु और जल, मतलब जितने भी पांच तत्व हैं उनका समावेश है। तो पांच वायु होती है शरीर में, ऐसा आयुर्वेद का मानना है, और उसी में से एक है जिससे कि जम्हाई आती है, ठीक है। और देवताओं का निमित्त, देवताओं का निमित्त अर्थात देवताओं के ग्रहण करने योग्य जो चीज़ है। अब आप ये बताइए कि देवदत्त का इसमें से सही अर्थ स्पष्ट करने वाला वाक्य कौन सा है? तो ये सभी हैं। देखिए गौतम बुद्ध का जो भाई था, चचेरा भाई, उसको भी देवदत्त कहा जाता था। हंस और हंस के बीच में झगड़ा होता है दोनों पर, मतलब दोनों के बीच में झगड़ा होता है हंस को लेकर, और अंत में सिद्धार्थ के पक्ष में निर्णय होता है, तो वो वाला वहीं से ईर्ष्या पनपती है। और उसके बाद धीरे धीरे गौतम बुद्ध की जो कीर्ति है वो फैलने लगती है। तो देवदत्त को लगता है कि भाई ये तो एकदम महान बन रहे हैं और हम महान बनने नहीं देंगे, तो टकराव होता है वो वाला। और शरीर की पांच वायुओं में से एक जिससे कि जम्हाई आती है उसको भी देवदत्त कहा जाता है। और देवताओं का निमित्त यानी देवताओं के अंश से पैदा हुआ या देवताओं के ग्रहण करने होगी, उसको भी देवदत्त कहा जाता है, ठीक है। गंगा पुत्र भीष्म जो थे उनका नाम देवव्रत था, देवदत्त नहीं था। अब यहाँ देखिए विशेषण और विशेष्य का मामला शुरू होता है। इस प्रश्न संख्या इकतीस को देखिए। मेवाड़ भूमि बलिवेदी पर होते बलि शिशु रनिवासों के, गोरा बादल रणकौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के।
ठीक है, ये हल्दी घाटी खंड काव्य है श्याम नारायण पांडे जी का, वहाँ से लिया गया है। मेवाड़ की जो भूमि थी वो बलिवेदी बन गई थी। मध्यकाल में जो मुगलों का दौर था या उससे पहले खिलजियों का था, जो सल्तनत काल था, उसमें ये बाहरी आक्रमण से एकदम से परेशान हो गए थे सब, लेकिन उसके बावजूद ये डट कर खड़े रहते थे। तो मेवाड़ भूमि एक बलिवेदी बन गई है, यानी बलि का एक स्थान बन गया है। और यहाँ पर बलि कौन चढ़ रहा है? जो रनिवासों के शिशु हैं, अर्थात सुकोमल राजकुमार हैं, जिनकी कि अभी वय भी पूरी नहीं हुई है, और वो अपनी जो अल्प वय है उसी में युद्ध में कूद रहे हैं और बलि चढ़ रहे हैं। और उसी में गोरा बादल का जिक्र किया है। गोरा और बादल ये चाचा भतीजा थे और ये युद्ध में शहीद होते हैं, मतलब युद्ध लड़ते हैं, और कहा जाता है कि इनका जो सिर है वो कट गया रहता है, लेकिन धड़ तब भी युद्ध कर रहा होता है। ऐसा कौशल और ऐसी प्रचंड इच्छा शक्ति इनके अंदर थी। तो गोरा बादल रणकौशल से उज्जवल पन्ने इतिहासों के, बेशक ऐसे ही जो प्रसंग होते हैं उनसे इतिहास के उज्जवल पन्ने दर्ज किए जाते हैं। तो आपको कुल मिलाकर इसमें ये देखना है कि ये जो पद्य है ना, इसमें विशेषण कितने हैं, विशेषण शब्दों की तलाश करनी। बताइए, जो भाषा है वो तो सरल ही है, आराम से खोजा जा सकता है। तो देखिए इसमें मेवाड़ जो शब्द है ना वो संज्ञा है। मेवाड़ और भूमि को अलग अलग कर लीजिएगा। मेवाड़ शब्द जो है वो संज्ञा है, मतलब ये विशेष्य है, विशेषण नहीं होगा। भूमि जो है वो भी संज्ञा है। और बलि, बलिवेदी आप कहें या बलि सीधा कह दें तो दोनों को एक में मिला दीजिए, बलिवेदी ये संज्ञा है, ये विशेषण नहीं है, ठीक। और पर जो है वो कारक है। तो यहाँ आप देखें कि तीनों विशेष्य हैं और पर जो है वो कारक है। इसके बाद होते बलि शिशु रनिवासों के, ठीक है, होते क्या है, ये सहायक क्रिया है, इसको आप सहायक क्रिया के तौर पे यूज कर सकते हैं। बलि फिर यहाँ पर संज्ञा आ गया। शिशु जो है वो खुद संज्ञा है। रनिवास, रनिवास शब्द जो है ये पुल्लिंग है और ये भी संज्ञा है। रनिवास किसको कहा जाता है? जो रानियों के रहने का स्थान होता है उसको। इसके बाद गोरा बादल, दोनों व्यक्तियों के नाम है, चचा भतीजा, तो ये भी संज्ञा है, मतलब विशेष्य है। रण कौशल ये भी संज्ञा है, है ना। अब इसके बाद देखिए इसमें उज्जवल पन्ने इतिहासों के, उज्जवल, उज्जवल क्या है, ये सफेद रंग को दर्शाया जाता है ना, तो ये गुणवाचक विशेषण है। एक विशेषण यहाँ पर जाकर हमें मिला है। इसके बाद पन्ने, पन्ना अर्थात जो पृष्ठ होते हैं उसकी बात हो रही है, तो ये संज्ञा शब्द है और इतिहास भी संज्ञा है। तो इसमें एकमात्र हमें विशेषण प्राप्त हुआ है। इतना खोजने के बाद एक विशेषण की प्राप्ति हुई है, इतने सारे इसमें विशेष्य थे और इसीलिए ये खुराफाती जो प्रश्न है ये हमसे विशेषण पूछ रहा था। तो घ वाला चुन लीजिए। अब आगे चलते हैं, बत्तीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए। बत्तीसवां वैसे है कहाँ पे? तो ये रहा बत्तीसवां, छिपा हुआ था, खोजना पड़ा। इसमें दिया हुआ है, तुम रजनी के चाँद बनोगे या दिन के मार्तंड प्रखर, एक बात है मुझे पूछनी, फूल बनोगे या पत्थर, तेल फुलेल क्रीम कंघी से नकली रूप सजाओगे या असली आनंद लहू का, या असली, माफ कीजिएगा, या असली सौंदर्य लहू का आनंद पर चमकाओगे। आनंद मतलब चेहरा होता है। दिनकर जी की पंक्तियाँ हैं, ऐसी कविता वही लिखते थे। तो इसमें कुल मिलाकर आपको विशेष तलाशना है। पीछे तो आप विशेषण तलाश रहे थे, यहाँ विशेष खोजिए, वहाँ तो बहुत सारे विशेष हमने देखे थे। तो इसमें देखें तुम, तुम क्या है, ये सर्वनाम है निश्चित रूप से, तो तुम शब्द जो है ये पहला विशेष्य हो गया। चलिए एक मिला। रजनी, रजनी क्या है, ये भी संज्ञा है, तो यहाँ सर्वनाम और संज्ञा ये दोनों विशेष्य हो गए। इसके बाद चाँद, चाँद भी संज्ञा है, के जो है यहाँ कारक शब्द है, उसको छोड़ दीजिए। इसके बाद दिन, यहाँ देख रहे हैं ना, दिन, दिन शब्द क्या है, ये भी संज्ञा है। इसके बाद अच्छा ये बनोगे जो आप देख रहे हैं ये क्रिया है, इसको आप संज्ञा मत समझिएगा, बनना ये क्रिया होती है ना। इसके बाद मार्तंड, मार्तंड किसको कहा जाता है, भगवान सूर्य को कहा जाता है। प्रखर मतलब क्या होता है, तेजस्वी, जो तेज, तेज पुंज से विराजमान हो, तो इसमें मार्तंड जो है वो संज्ञा शब्द है। यहाँ आपको एक विशेष मिला, दिन जो है वो विशेष है, रजनी शब्द विशेष था, चांद, चांद जो था वो भी विशेष था। प्रखर यहाँ पर विशेषण है, प्रखर एक गुण होता है तो गुणवाचक विशेषण है, इसको छोड़ दीजिए। एक बात है मुझे पूछनी, फूल बनोगे या पत्थर, तो यहाँ आप देखें एक संख्या है ना, तो संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा, इसको छोड़ दीजिए। बात है मुझे पूछनी, तो बात शब्द जो है ये संज्ञा है, बात क्या है, संज्ञा है, है को जाने दीजिए। मुझे पूछनी, अब मुझे क्या है, यहाँ सर्वनाम है, पूछना क्या है, ये क्रिया है, निश्चित रूप से क्रिया विशेषण है, तो यहाँ विशेष हमें गिनना है, विशेषण तो गिनना नहीं है। फूल बनोगे या पत्थर, फूल संज्ञा शब्द है, ठीक, मतलब ये विशेष्य हो जाएगा। और बनोगे, बनोगे ये क्या है, क्रिया होगी। पत्थर, पत्थर फिर संज्ञा है, तो अब गिन लीजिए इसमें कितने विशेष्य हैं टोटल। इसमें अगर बत्तीसवें को देखा जाए तो इसका राइट, इसमें कोई भी विकल्प सही नहीं बैठ रहा है। असल बात यह है कि इसमें कुल मिलाकर नौ विशेष, नौ जो है वो विशेष्य हैं और कोई भी विकल्प इसमें सही नहीं दिया। यहाँ छह की जगह नौ रहता तो बहुत अच्छा होता, तो नौ जान लीजिए। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए तैंतीसवां, निम्नलिखित में से कौन से वाक्य में परिमाणवाचक विशेषण इस्तेमाल हुआ है? तो उसने कुछ पानी पिया, परिमाण का मतलब क्या, हम मात्रा का वहां बोध करते हैं ना, तो उसने कुछ पानी पिया, वह थोड़ा कमजोर है। देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा, उसने कुछ पानी पिया, वह थोड़ा कमजोर है, कुछ आदमी कुछ लड्डू लाए, और ख तथा ग दोनों, बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो जो तैंतीसवां आप देख रहे हैं ना, इसका राइट आंसर इसमें से हो जाएगा, पहले देख लीजिए क वाला, उसने कुछ पानी पिया, ठीक है, उसने कुछ पानी पिया, ये वाला जो है ये परिमाणवाचक विशेषण है। इसके बाद चौंतीसवें प्रश्न को देखते हैं, नटखट कन्हैया कपिला गाय का दूध पीता है, और इसके साथ ये दिया है कि चपल बंदर विशाल वृक्षों पर पके फल खाता है। दो वाक्य हैं, नटखट कन्हैया कपिला गाय का दूध पीता है, ये पहला वाक्य है, और चपल बंदर यानी चंचल बंदर विशाल वृक्षों पर पके फल खाता है, दोनों चीजें हैं। अब इसमें आपको विशेषणों की संख्या गिननी है दोनों में, इसीलिए युग्म में दिया हुआ है यहाँ नीचे उत्तर, दोनों में गिनना है कि विशेषण कितने कितने, बताइए। तो इसे अगर आप देखें तो चपल यानी जो इसमें दिया है ना, इसे शुरू से देख लीजिए, नटखट जो है वो विशेषण है, नटखट क्या है, विशेषण है, एक हो गया। इसके बाद कन्हैया जो है वो संज्ञा है, भगवान कृष्ण का हो गया। कपिला विशेषण है, कपिला जो है ये चितकबरी गाय को कहा जाता है जिसके शरीर पर चित्तियां होती हैं, तो ये विशेषण है, ये नाम नहीं है, ठीक। तो विशेषण हमें एक और मिल गया, नटखट एक विशेषण हो गया, और इसके बाद कपिला हो गया, गाय जो है वो संज्ञा है, उसको जाने दीजिए। का जो है वो कारक हो गया, दूध भी आपका क्या है, विशेष्य है, पीता है ये क्रिया हो गई। इसके बाद इसमें आप देखें कि कितने विशेषण हो जाएंगे, केवल दो विशेषण है और इसमें कोई भी ऐसा पेयर नहीं है जिसमें कि दो दिया हो यहाँ पे, तो इसीलिए कोई भी सत्य नहीं है। एक को आपने हल किया तो आराम से आपको उत्तर मालूम हो गया। इसमें कुल विशेषण कितने थे, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। कपिला जो है यहाँ नाम नहीं है, विशेषण है, तो ये दो हो गए। अब नीचे वाले को देखें, चपल बंदर विशाल वृक्ष पर पके फल खाता है। यहाँ देखें चपल यानी चंचल, विशाल, ये सब क्या है, गुणवाचक विशेषण है। पके, ये तीनों जो है यहाँ विशेषण।
बाकी जो है वो क्रिया और विशेष्य है तो तीन यहाँ विशेषण हो गए। तो तीन विशेषण का पेयर यहाँ दिया तो है, लेकिन उसके साथ एक का जोड़ा दे दिया है तो कुछ भी इसमें सत्य नहीं है, घ वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखें, निम्नलिखित विशेषण विशेष युग्मों में से गलत कौन सा है वो आपको तलाशना है। तो आहत का आघात होता है इस प्रकार से, मतलब विशेष्य से विशेषण बनता है ना, ये बात है, तो वही वाला बना जो है उसको खोजना है आपको। इह से ऐहिक बनता है, मतलब इह जो है वो विशेष्य है और ऐहिक उसका विशेषण है। क्लेश से क्लिष्ट बनता है और सभी सत्य हैं, ये वाला दिया है। बताइए इसमें से कौन सा विशेषण विशेष युग्म जो है वो गलत है। और इसका जो राइट आंसर है वो क हो जाएगा। आहत से यहाँ आघात जो बनेगा वो साफ साफ देखकर भी लग रहा है, ये विशेषण बन नहीं पाएगा। आहत और आघात दो शब्द हैं, अलग अलग शब्द हैं, तो ये पेयर गलत है। बाकी जितने हैं वो सही हैं, इह से ऐहिक और क्लेश से क्लिष्ट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 36 को देखिए, निम्नलिखित विशेषण विशेष्य, माफ कीजिएगा, विशेष विशेषण युग्म जो है, मतलब पहले विशेष्य आएगा इधर वाले में और इधर वाले में विशेषण आएगा, इसमें से सही का चुनाव आपको करना है। तो कोई एक ही सही हो सकता है। खार से खारज बना हुआ है, उत्पीड़क से उत्पीड़न बना हुआ है, उत्तप्ति से उत्ताप बना हुआ है और हर्ष से हर्ष बना हुआ है। बताइए इसमें ये गलत तब भी हो जाएगा जब इधर वाले में विशेषण आप चुन लीजिएगा और इधर वाले में विशेष्य। ध्यान ये देना है कि बाईं ओर जो है वो विशेष्य होगा, बाईं जो दाहिनी तरफ है वो विशेषण होगा। अब देखकर बताइए, तो जो छत्तीसवां प्रश्न है इसका राइट आंसर इसमें से घ हो जाएगा। सही एकमात्र यही है। हर्ष क्या है? ये विशेष्य है और इससे बनने वाला विशेषण हर्षित हो जाएगा। ठीक, हर्षित भी हो सकता है लेकिन वो अलग चीज़ होगी। तो यहाँ घ वाले को चुना, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। यहाँ खार और खारज का जो शब्द है ना, ये कोई आपस में विशेषण का युग्म नहीं है। खारज कोई शब्द नहीं है असल में, ठीक, यहाँ खारज कोई शब्द नहीं है और खार जो है वो अलग शब्द हो गया। इसके बाद उत्पीड़क और उत्पीड़न, यहाँ उत्पीड़न शब्द इधर होना चाहिए था, उत्पीड़क इधर होना चाहिए था, उत्ताप इधर होना चाहिए था और उत्तप्ति इधर होना चाहिए था, तो यहाँ मिसमैच कर दिया है। कुल मिलाकर घ वाला सही है। इसके बाद थर्टी सेवन को देखें, निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय बोधक विशेषण है? तो दर्जन भर संतरे समुच्चय बोधक, मतलब जहां समुच्चय को दिखाने का आभास हो उसको हमें देखना है। तो दर्जन भर संतरे, ध्यान से देखें, दो जोड़े गिरगिट, बिहारी सतसई और कुछ मकड़े, अच्छे अच्छे इसमें विकल्प हैं, बताइए कौन सा। तो थर्टी सेवन का हो जाएगा इसमें से घ वाला, कुछ मकड़े, समुच्चय है यहाँ पे, समुच्चय बोधक विशेषण है। यहाँ देखें दर्जन भर, मतलब दर्जन फिक्स संख्या होती है तो ये संख्यावाचक हो जाएगा ना, परिमाणवाचक तो है नहीं। और दो जोड़े गिरगिट, अब यहाँ जोड़े का आभास हो रहा है तो वो जो है वो समुच्चय नहीं बनेगा, समुच्चय में एक से अधिक चीजें और वो चीजें यहाँ पर दिखाई देती हैं। बिहारी सतसई को भी आप देखें तो सतसई का मतलब क्या होता है, उसमें जो सात सौ पद होते हैं वो आते हैं, तो ये संख्यावाचक हो गया ना। इसमें एकमात्र जो समुच्चय बोधक विशेषण है वो ये नीचे वाला है, कुछ मकड़े। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए अड़तीसवें प्रश्न को उच्चारण का विशेषण शब्द आपको तलाशना है। उच्चारण, उच्चारित होगा, उच्चारणीय होगा, औच्चारणीय होगा या फिर सभी सही है, बताइए। तो अड़तीसवां जो है इसका करेक्ट आंसर इसमें से देख लीजिए पहले।
इसका घ वाला सही है, जितने भी यहाँ पर हैं वो सभी विशेषण है, मतलब उच्चारण क्या है, वो विशेष शब्द है और ये सारे जो है वो विशेषण, तो सभी को चुना। उनतालीसवें की ओर चलते हैं। काल शब्द एक विशेष्य है, काल क्या है, ये संज्ञा है तो विशेष्य होगा। अब इसके दो विशेषण यहाँ पर काल और माफ कीजिएगा, काल के दो विशेषण यहाँ पे कालीन और कालिक है, वो दे दिया है। इसी प्रकार से ग्रहण शब्द एक विशेष्य है, संज्ञा है। अब इसके लिए आपको विशेषण तलाशना है, तो ग्राह्य हो सकता है इससे बनने वाला विशेषण, गृहीत हो सकता है, ग्रहणोचित हो सकता है, या फिर सभी हो सकता है। जरा बताएं। तो इसमें सभी हो सकता है, ग्राह्य भी हो सकता है, गृहीत भी हो सकता है, ग्रहणोचित भी हो सकता है। ग्रहणोचित मतलब क्या होता है, जिसे कि ग्रहण करना उचित हो, और गृहीत मतलब जिसे कि ग्रहण कर लिया गया हो। तो इस प्रकार की चीजें हैं, सभी इसका सही है। इसके बाद चालीसवें प्रश्न को देखते हैं, जो कि यहाँ नीचे नहीं बल्कि यहाँ ऊपर मौजूद है। तो आइए देखें, नवकंज लोचन कंजमुख कर कंज पद कंजारुणम, श्री रामचंद्र कृपाल भजमन हरन भव भय भव भय दारुणम। तो इस प्रकार से ये पंक्तियां हैं। अब इसमें ये जो दो पंक्तियां दे रखी है ना भगवान राम की स्तुति में से, इसमें से आपको विशेषणों की गणना करनी है। तो नव कंज लोचन, नव का मतलब क्या होता है, नया, तो ये गुणवाचक विशेषण है। पहला यहाँ विशेषण आपको मिल गया। कंज लोचन, कंज मतलब होता है कमल और लोचन मतलब होता है नेत्र, तो ये दोनों जो है ये संज्ञाएं हैं यानी विशेष हो जाएंगी। कंज मुख कंजारुणम, अब यहाँ पे देखिए कंज मुख, कंज क्या है, ये कमल है और मुख जो है वो संज्ञा है। इसके बाद कर कंज मतलब दोनों यहाँ पे विशेष हो गए। कर कंज पद कंजारुणम, कंजारुणम जो शब्द है ना मतलब कंज के समान अरुण, अर्थात जो कमल पुष्प है उसके समान अरुण, अर्थात आभायुक्त, लाल आभायुक्त जो पद है वो भगवान राम के हैं, यानी उनके पैर जो है वो एकदम सुकोमल और गुलाबी आभा लिए हुए हैं, ये कहा गया है। तो इसमें दो ही विशेषण, तो इसका जो राइट आंसर है नव जो है यहाँ विशेषण है और कंजारुणम जो शब्द है ना ये यहाँ विशेषण का काम कर रहा है और हमें चाहिए था विशेषण ही, बाकी जितने हैं वो विशेष या कारक हैं, तो इसका ग वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, पहचानना आसान होता है, इतना भी कठिन नहीं होता। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे तद्भव तत्सम शुरू होता है, तो होली का तद्भव आपसे पूछा जा रहा है, होलाष्टक, होलिका, हत्याकार या कोई नहीं। तो आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इसका ग सही है, हत्याकार होता है। हत्याकार शब्द है और उसी से होली बना हुआ है। असल में उस दिन हत्या ही तो हुई थी, होलिका दहन जो हुआ था उसमें जो प्रहलाद की बुआ थी होलिका, वो जल कर मर गई थी और प्रहलाद की रक्षा किए थे भगवान विष्णु, क्योंकि वो पापी थी और हिरण्यकश्यप भी पापी था, तो वो चीज़ है। अब इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए चुल्लूक और चुल्लीक ये दो शब्द है ना, इनके लिए तत्सम आपको तलाशना है। चुल्लूक का दूसरा मतलब होता है, चुल्लीक का दूसरा मतलब होता है, तो जरा बताइए। और देखिए ये जो बयालीसवां है इसका करेक्ट आंसर ग हो जाएगा, यानी क और ख दोनों। चुल्लूक का जो तत्सम शब्द है यहाँ चुल्लू होता है, यहाँ देखिए, और चूल्हा इस प्रकार से दिया है। असल में यहाँ पूछना चाहिए था कि तद्भव शब्द कौन सा है, ये तो खुद ही तत्सम है। चुल्लूक और चुल्ली के दोनों तत्सम शब्द हैं, देखकर भी मालूम हो रहा है। इसका तद्भव आपको तलाशना है, यहाँ तत्सम नहीं खोजिएगा, तद्भव। अब देखिए इसमें दोनों सही हैं, ये ऊपर वाले चुल्लू और चूल्हा, ठीक है।
और चुल्लू और चूल्हा, चूल्हा मतलब समझ रहे हैं, वो जो चूल्हे हिल गई बोला जाता है, जोड़ को कहा जाता है, ज्वाइंट। जैसे फर्नीचर है तो उसमें ज्वाइंट्स होते हैं ना, पाया लगाने के लिए जो ऊपर का बेस होता है उसमें ऐसे छेद बनाकर बढ़ई उसे फिट करता है, तो वो जो जगह होती है उसको चूल्हा कहा जाता है। तो चुल्ली को उसको बोलते हैं। और जो चुल्लू होता है उसके लिए चुल्लू शब्द जो है वो शुद्ध होता है। वैसे ही चुल्लू और चूल्हा, चुल्ली जो है वो चूल्हा को भी कहा जाता है, खाना पकाने वाला चूल्हा। तो ये क और ग दोनों सत्य हैं, ये वाला गलत है। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 को देखिए, व्याकरण और भाषा के दृष्टिगत घोड़ा, काजू और अदालत, ये तीन शब्द हैं, ये किस प्रकार के शब्द हैं? तीनों अलग अलग वैरायटी के हैं, तो इसीलिए विदेशी, देशज और विदेशी दिया है, देशज तद्भव और विदेशी दिया है, या फिर विदेशी तद्भव और विदेशी दिया है, या देशज तद्भव और विदेशी दिया है। देखकर बताइए। तो घोड़ा जो है वो किस प्रकार का शब्द है? विदेशी है या फिर देशज है, या विदेशी है या फिर देशज है, ये चार बार दिया है। उसी प्रकार से काजू को देखिए, वो देशज है, तद्भव शब्द है या फिर तद्भव ही है, इस प्रकार से दिया है। या अदालत, अदालत विदेशी शब्द है। अब इसमें से आपको सही जोड़ा चुनना है कुल मिलाकर। तो जो तिरालीसवां है ना, इसका करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा, देखकर बताइए। क वाला हो जाएगा, विदेशी, देशज और विदेशी। घोड़ा शब्द जो है वो विदेशी है, ठीक, घोड़ा शब्द जो है ये विदेशी है, अपने यहाँ तो अश्व कहते थे। और देशज शब्द है काजू, काजू विदेशी शब्द नहीं है। और ये जो अदालत शब्द आप देख रहे हैं ये अरबी फारसी से आया है, तो ये विदेशी इस प्रकार से है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है 43 का वो क वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, 42 को देख लेते हैं। यहाँ पे है 42, इसमें कहा गया है आज्ञा, बच्छ और अगिन। आज्ञा मतलब आज्ञा, बच्छ मतलब वत्स को कहा जाता है, वत्स जो तत्सम शब्द है उसी का ये बिगड़ा रूप है। और अगिन यानी अग्नि को कहा जाता है। तो कुल मिलाकर ये जो शब्द है ना, ये किस प्रकार के हैं? ये तद्भव है, देशज है, या अर्ध तत्सम है, या सभी इसमें गलत दिया हुआ है? देखिए ये तद्भव भी नहीं है, गलत तो है ही है, मतलब सही तरीके से नहीं लिखे गए हैं, लेकिन ये अर्ध तत्सम है, मतलब ये अभी तत्सम से तद्भव बनने की ओर अग्रसर है, लेकिन पूरी तरह से तद्भव नहीं बने। ठीक है, अगर पूरी तरह से तद्भव बने होते तो यहाँ आग हो जाता है ना, और यहाँ पे बछड़ा हो जाता या कुछ और शब्द आ जाता। तो कुल मिलाकर ये अभी बीच में लटके हुए हैं। तो इस प्रकार के जो बीच में शब्द होते हैं ना, न तो वो पूरी तरह से तत्सम होते हैं और न पूरी तरह से तद्भव होते हैं, उनको अर्ध तत्सम कहा जाता है। तो इसका जो ग वाला है वो सही। इसके बाद पैंतालीसवें को देखें, सेमल और सांसद, ये तद्भव शब्द हैं। सांसद में जान पड़ी हुई है, मतलब बड़ी कठिन अवस्था है। और सेमल एक पेड़ का नाम होता है, कांटेदार बड़ा सा वृक्ष होता है, उसमें पत्तियां कम और कांटे ज़्यादा होते हैं, और उसमें फिर फूल लगते हैं लाल लाल बसंत के मौसम में, फिर रुई निकलती है ढेर सारी, तो वो वाला। अब इन दोनों के लिए तत्सम आपको खोजना है, मतलब सेमल का तत्सम इधर खोजिएगा और सांसद का इधर खोजिएगा, जरा बताइए। तो 45 जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर इसमें से हो जाएगा ग वाला, यानी शालमिल और शास्ति। देखिए जो सांसद शब्द है ना, इसका शुद्ध होता है शास्ति, और शालमिल कहा जाता है सेमल को। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं। कबीरदास जी जो है वो सेमल के फूल से इस संसार की तुलना करते हैं, जो दिखावटी होता है, उसके अंदर कोई सुगंध नहीं होती, सिर्फ दिखावा होता है कि खूब बढ़िया लाल चमक रहा है। इसके बाद छियालीसवें को देखिए, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम युग्मों में से गलत का चयन कीजिए, यानी तीन सही है कोई एक गलत है, कौन सा है? तो हरता और हर्तृ दिया है, सीख और इशिका दिया है, हरीश और हरीशा दिया है, साथी और सारथी दिया है। बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है?
तो 46 इसका घ वाला हो जाएगा। साथी का सारथी जो दिया है ना, ये यहाँ पर गलत दिया है। दोनों अलग शब्द, इसमें दो अलग अलग शब्द हैं। साथी सारथी हो ये आवश्यक थोड़ी ही है, ठीक है। तो साथी ये अलग शब्द हो गया, सारथी दूसरा हो गया, घोड़े या रथ को हाँकने वाला। बाकी जितने हैं वो सही। इसके बाद आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 47 को देखिए। सोरठा, सोरठा, ठीक है, एक पद होता है, छंद होता है। तो इसके लिए उचित तत्सम शब्द आपको तलाशना है। इसको अष्टचत्वारिंशत कहते हैं, ध्यान से देखिएगा, अष्टचत्वारिंशत कहते हैं, सौराष्ट्र कहते हैं, अट्टालिका कहते हैं या सौष्टिका कहते हैं। तो अट्टालिका, ये अष्टालिका हालांकि यहाँ लिखा हुआ है, तो अष्टालिका कोई शब्द नहीं होता, अट्टालिका होता है, अटारी को कहा जाता है। अष्टचत्वारिंशत ये आप देखकर समझ रहे हैं गिनती है, और सौराष्ट्र कहा जाता है, ठीक है। सौराष्ट्र वैसे तो एक प्रांत हो गया जहाँ सोमनाथ मंदिर स्थित है, लेकिन सोरठा का ये शुद्ध रूप होता है, सौराष्ट्र इसको बोलते हैं। इसके बाद आगे चलें, 48 को देखें, अयुतम, अयुतम दिया है, ये तत्सम शब्द है। अब इसके लिए तद्भव का आपको चयन करना है। अयुतम क्या है? ये एक संख्या को दर्शाने वाला शब्द है, ध्यान दीजिएगा, और ये तत्सम है। तो इसका जो तद्भव रूप है वो क्या हो जाएगा? दस लाख हो जाएगा, अयुति हो जाएगा, दस हजार हो जाएगा या दस करोड़ हो जाएगा, देखकर बताएं। तो इसका दस हजार हो जाएगा। दस हजार की जो संख्या होती है ना, ये वाला जो संख्या है, इसको कहते हैं अयुतम। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन इधर इंतजार कर रहा है, और उसमें दिया हुआ है कि बंदूक का तत्सम शब्द क्या होगा। बंदूक एक विदेशी शब्द है, ठीक। अब इसका तत्सम आपको खोजना है। तो आमतौर पे विदेशी जो शब्द होते हैं उनका तत्सम नहीं खोजना होता है, क्योंकि वो मूल अवस्था में होते हैं। लेकिन जब उनका रूपांतरण होता है हिंदी के शब्दकोश में, मतलब हिंदी के हिसाब से उनको ढाला जाता है, तब वहाँ तत्सम की बात बनती है, और इसलिए हमने बंदूक को चुना है। तो बताइए इसका तत्सम क्या होगा? भुशुंडी होगा, वेदिका होगा, वेदनी होगा या विस्फोटिका होगा? सारे नाम जो है वो अच्छे मालूम होते हैं, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है वो क हो जाएगा, भुशुंडी, ठीक। इसके बाद आगे चलते हैं, दवात और मॉनिटर, दवात और मॉनिटर है असल में, ये विदेशी शब्द हैं जो कि अब हमारी बोलचाल की देशज भाषा में घुल गए हैं और उसी हिसाब से रूपांतरित हो गए। तो इनका तत्सम बताइए। ये मसीपात्रम और मान्यतर होगा, मक्षिपात्रम और संगणक होगा, करगलम, यहाँ देखें करगलम और संगणक होगा, या सभी गलत है, ये भी चुना जा सकता है। तो जो पचासवां है ना, इसका करेक्ट आंसर ऊपर वाला ही है, मसीपात्रम ये दवात को कहा जाता है, यहाँ देखें, और मॉनिटर जो है इसको मान्यतर कहा जाता है। ये गढ़े गए शब्द हैं, तो ऐसे शब्द जो है वो आयोग भी गढ़ता है, इसलिए हमने भी कुछ गढ़ रखे हैं, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए 51, अब यहाँ से पर्यायवाची शब्दों का जो सिलसिला है वो आरंभ होता है। इसमें कहा गया कि वैवस्वत, औदुम्बर, दग्न, नील, परनेष्ठी, यहाँ एक क्रम से आप देखिएगा, परमेष्ठी है असल में, और सर्वभूत क्षय, ये शब्द आप देख रहे हैं, वैवस्वत है, औदुम्बर है, दग्न है, नील है, परमेष्ठी है और सर्वभूत क्षय है। अब इन शब्दों का अर्थ क्या है, अर्थात इनके लिए कोई एक शब्द आपको ढूंढना है जिसके कि ये पर्यायवाची। तो ये मनु के पर्यायवाची है। मनु कौन थे? तो ये ब्रह्मा जी की संतान थे, और चौदह मनु हुए हैं, उसमें से किस मनु की बात हो रही है ये आप नहीं जानते या हम भी नहीं जानते। उसके बाद कार्तिकेय का ये पर्यायवाची है, यमराज का पर्यायवाची है या मानधाता का पर्यायवाची।
मानधाता एक राजा थे और उनके जन्म की कहानी बहुत विचित्र है। उनकी माता नहीं थी, वो अपने पिता के गर्भ से पैदा हुए थे। असल में रानी और राजा की कोई संतान नहीं थी, तो वो यज्ञ कर रहे थे, मतलब ऋषि जो है वो पुत्र कामेष्टि यज्ञ कर रहे थे और उसमें एक वो अभिमंत्रित जल तैयार करते हैं और वो जल पीना रहता है रानी को, लेकिन वो जल रात भर रखकर छोड़ना रहता है। राजा को रात में प्यास लगती है, वही पी लेते हैं और उसके बाद फिर क्या होता है आप जानते हैं। तो मानधाता और उनका पालन पोषण भगवान इंद्र ने किया था, मतलब उनके पिता उन्हें स्वीकार करने से मना कर देते हैं, तो उसके बाद वो इंद्र की शरण में जाते हैं, वहाँ पे उनका पालन पोषण होता है। तो ये चीज़ है। अब इसमें देखें, यहाँ मानधाता का जो क्षेत्र है ये मध्य प्रदेश में आप जानते हैं। इसका करेक्ट आंसर 51 का जो देख रहे हैं आप, राइट आंसर कौन सा होगा? ग वाला हो जाएगा, ये यमराज के पर्यायवाची। उन्हें वैवस्वत भी कहा जाता है, औदुम्बर भी कहा जाता है, उनके रंग की वजह से ऐसा कहा जाता है। दग्न कहा जाता है, नील कहा जाता है, परमेष्ठी कहा जाता है, सर्वभूत क्षय कहा जाता है। ये सारे जो संबोधन है वो यमराज के लिए काम करते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 को देखिए। अरगंड परिखा, ध्यान से देखिए, अरगंट, अरकंट, ये अरगंट है, ध्यान दीजिएगा, परिखा है और असण है, ये तीन शब्द जो है ये आपस में समानार्थी हैं। अब इनका पर्यायवाची आपको ढूंढना है। तो खाई का ये पर्यायवाची है, म्यान का पर्यायवाची है, द्रोणी का पर्यायवाची है। नदी द्रोणी आप पढ़ते हैं ना, नदियां अपना रास्ता बनाकर निकल जाती हैं, तो वो सकरा क्षेत्र जो है उसको द्रोणी कहा जाता है। ये सभी का पर्यायवाची है, ये भी आप चुन, चुन सकते हैं। तो चुन लीजिए बिना देर किए, खाई, म्यान, द्रोणी, ये सभी का पर्यायवाची है और 52 का जो करेक्ट आंसर है वो घ हो जाएगा। खाई को भी कहा जाता है परिखा, खती भी कहा जाता है, परिखा भी कहा जाता है, असण भी कहा जाता है, अरगंट भी कहा जाता है। जो तलवार की म्यान होती है उसके लिए भी इस्तेमाल करते हैं, द्रोणी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। तो आपको ये देखकर समझ में आ रहा होगा किसी भी गहरी जगह के लिए ये तीनों शब्द इस्तेमाल होते हैं। तो ये तीनों ही गहरे होते हैं, म्यान भी गहरी होती है, द्रोणी भी गहरी होती है, खाई तो गहरी होती ही है। तो हमने घ वाले को चुन लिया। इसके बाद 53 को देख लेते हैं। कामदेव के पर्यायवाची शब्दों में अनंग तथा कंदर्प, ये दो शब्द गिने जाते हैं। अनंग और कंदर्प बहुत सारे कामदेव के पर्यायवाची हैं, अनगिनत। तो कुछ और पर्यायवाची आपको पहचानने हैं। तो यहाँ दिया है ई, सिर्फ ई, ये छोटी ई है इतना ही। और कार्षणी ये शब्द है, मतलब यहाँ मूर्धन्य श आधा है और अड़ ऐसा वाला है, ये छोटी की मात्रा है और ये उड़नतुर है, इस प्रकार से ये बना है, कार्षणी इसको पढ़ा जाता है। और ये जरामीश है। बताइए कि इसमें से कौन सा कामदेव के लिए और पर्यायवाचियों का काम करेगा। बाकी अनंग और कंदर्प, मनोज, इस प्रकार के शब्द आप देखते ही। तो 53 का राइट आंसर घ हो जाएगा। ये जितने हैं वो सभी हैं। ज्यादा कठिन दिखाई देना तो घ वाले को चुन लिया करिए, ये काम करता है, लेकिन हमेशा नहीं, जब ना जानकारी हो और तुक्का लगाना हो तभी। इसके बाद 54 को देखते हैं, यहाँ पर मौजूद है। यहाँ लिखा है धान की, धान की, नमुची, मुहिर और वरीशु शब्द है ना, अच्छे अच्छे शब्द हैं। इनका पर्यायवाची आपको तलाशना है, मतलब इनका मतलब एक ही है, इनका तात्पर्य क्या है, एक शब्द है कोई, वो कौन सा है? तो वो वाम हो सकता है, विषम विखिज हो सकता है, स्मर हो सकता है या सभी हो सकता है। तो आपको बता दिया जाए कि ये जितने शब्द हैं ये कामदेव के पर्यायवाची हैं। अभी आपने सुना ना कि कामदेव के ढेरों पर्यायवाची, तो वो उन्हीं में से गिने हुए कुछ यहाँ पर रखे हुए हैं। और कामदेव का ही कोई दूसरा पर्यायवाची आपको नीचे जो विकल्प दिया है उसमें से तलाशना है। तो वाम हो सकता है, विषम विषिक, यहाँ माफ कीजिएगा, विषम विखिज हो सकता है, स्मर हो सकता है या सभी हो सकता है। तो ये सभी होगा। स्मर भी कामदेव को कहा जाता है, विषम विखिज भी कहा जाता है, वाम भी कहा जाता है, धानकी भी कहा जाता है, नमुची भी कहा जाता है, मुहिर भी कहा जाता है, वरिशु भी कहा जाता है। तो पर्यायवाची शब्दों की जो कतार होती है उसको याद करने में लोगों को समस्या होती है, इसलिए रोज एक बार पढ़ लेना ही उचित है। तो ये जो टेस्ट है यहाँ से भी बहुत से नए शब्द आप सीखेंगे। इसके बाद देखिए पचपनवा, अभिषंग शब्द का उचित अर्थ है। अब यहाँ देखिए कौन सा होगा, अंदोह और अमीव, अक और अद्य, इसके बाद दर्दीला और कष्टदेह और सभी, इसमें से बताइए। तो अभिषंग का जो यहाँ पर उचित तात्पर्य है वो कौन सा होगा? पचपनवे का जो राइट आंसर है वो घ हो जाएगा, सभी। इसके बाद आगे चलते हैं, छप्पनवे को देख लेते हैं। नलिनी अब्ज, यहाँ ध्यान दीजिएगा, नलिनी अब्ज और अंज, ये तीन शब्द हैं। अब इन शब्दों का आपको पर्यायवाची ढूंढना है। तो ये कमल के पर्यायवाची है, कमल नहीं है, कमल है। इसके बाद कुंद के पर्यायवाची है, कोका या बेर्रा के पर्यायवाची है या सभी के पर्यायवाची है। तो नलिनी किसको कहा जाता है? कुमिद, जो कुमुदनी होती है उसको कहा जाता है, मतलब सफेद कमल, रात के समय खिलता है। अब्ज भी उसी को कहते हैं, अब्ज योनि, ये ब्रह्मा जी का पर्यायवाची है। तो अब्ज भी उसी को कहते हैं, अंज भी उसी को कहते हैं। कमलों का भी अलग अलग प्रकार होता है, मतलब नीला कमल, लाल कमल, सफेद कमल, तो उसी हिसाब से उनका नाम भी होता है। जैसे कुवलय जो है वो नीले कमल को कहा जाता है, अरविंद जो है वो लाल कमल को कहा जाता है। वैसे नलिनी अब्ज जो, जो संबोधन आप देख रहे हैं ना, ये सफेद कमल का होता है, तो उसी को कमल भी कहते हैं, कुंद भी कहते हैं और कोका या बेर्रा भी कहते हैं। तो सभी इसमें सत्य है। इसके बाद सत्तावनवें नंबर के प्रश्न को देखें, इरादा अवसेर अहक, देख रहे हैं, इरादा अवसेर अहक, ये सभी आपस में पर्यायवाची है, इनका अर्थ एक ही है। तो फिर इसमें से कौन सा अर्थ है ये जरा ढूंढिए। तो देखिए इसमें दिया है आध्या, आशंस, आशंसा है असल में, और तसव्वुर है। तसव्वुर का मतलब क्या होता है? एक उम्मीद, अभिलाषा, जैसे कि भविष्य में ये चीज़ होगी, ऐसी हमें अपेक्षा है या आशा है, उसी को कहा जाता है तसव्वुर। और उसी का तात्पर्य यहाँ इरादा से भी है, अवसेर से भी है, अहक से भी है। आध्या का भी वही अर्थ होता है, आशंसा का भी वही अर्थ होता है। तो घ वाला इसका सही हो जाएगा, ये सभी समानार्थी। इसके बाद 58 की ओर चलते हैं, कुल मिलाकर 60 प्रश्न है ना। तो अट्ठावनवें में कहा गया कि एकाक्ष, एक नयन, एलविल, गुह्यकेश, ये सभी पर्यायवाची हैं किसके? तो एकाक्ष का मतलब क्या होता है? अक्ष मतलब होता है आंख और एक मतलब एक, तो एक ही आंख जिसके पास है वो कौन व्यक्ति है भाई, इसमें बताइए। वो कुबेर है, धनद है, निधिप है या सभी हैं? तो कुबेर होते हैं, कुबेर की एक ही आंख थी, दूसरी नहीं थी, काने थे, और उन्हीं को धनद कहा जाता है। धनद का मतलब क्या होता है? धन को देने वाला। धनदा अगर यहाँ पे देखिए ध न द ऐसे लिखा है ना, तो ये इसका तात्पर्य होगा कुबेर, लेकिन अभी इसमें आ की मात्रा लगा दें तो धनदा अर्थात धन को देने वाली, स्त्रीलिंग हो गया तो लक्ष्मी जी हो जाएगा, सिर्फ आ की मात्रा से फर्क हो जाएगा। फिलहाल इसमें तीनों ही होंगे। निधिप अर्थात निधि को धारण करने वाले, संपत्ति को धारण करने वाले, तो ये कुबेर ही हैं, इनके पास पूरा खजाना रहता है, तो सभी का।
इसके बाद आगे चलते हैं 59 को देखें, छिन छवि छिन छवि, अनुभा, ईरमद, ये सभी पर्याय पर्यायवाची शब्द हैं किसके, ये आपको देखना है। छिन छवि का मतलब क्या होता है? कुछ समय के लिए अपनी छवि को दिखाने वाले, छिन अर्थात क्षण से तात्पर्य है। अनुभा का भी वही तात्पर्य है, इरमद ये भी वही समानार्थी है उसका। तो ये बिजली के समानार्थी है, जो आकाशीय विद्युत होती है ना, उसको कहा जाता है छिन छवि, अनुभा और इरमद। अब यहाँ पर इसके पर्याय शब्द और हमें तलाशने हैं तो गाज होता है, सौदामिनी होता है, तड़ित और तड़ित अथवा दामिनी हो सकता है या सभी हो सकता है, बताइए। तो छिन छवि, अनुभा, ईरमद, गाज कहते हैं ना, उसके ऊपर गाज गिर पड़ी, तो गाज मतलब आकाशीय बिजली। सौदामिनी भी उसी को कहते हैं, तड़ित भी कहते हैं, आपने पिछले टेस्ट में तड़ित ज्योति पढ़ा था, और दामिनी भी कहा जाता है, दामिनी भी उसी विद्युत को कहा जाता है। तो ये सभी सत्य हैं। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं, उग्र धनवा, ध्यान से देखें, उग्र धनवा, पार्श्व वक्त्र, यही और सर्व, ये सभी जो है ये एक ही शब्द की ओर संकेत करते हैं। वो शब्द कौन सा है? हर है, हरि है, यम है और दुर्वासा है। उग्रधनवा, पार्थवक्य, माफ कीजिएगा, पार्श्ववक्य, यही और सर्व। तो ये जो साठवां प्रश्न है इसका क हो जाएगा, ये हर की ओर इशारा करते हैं। हर का मतलब क्या है? हर मतलब महादेव की बात हो रही है, भगवान शिव को कहा जाता है। तो भगवान शिव का ही पर्यायवाची है उग्रधनवा, पार्श्ववक्त्र, यही और सर्व। ठीक इस प्रकार से हमने देखा। तो यहाँ साठ प्रश्नों का मामला हमने पूरा किया है। ऐसे टेस्ट आपको लगातार मिलते रहेंगे, बस लगे रहिए, पढ़ते रहिए।